कल अपने स्तीफे से चार घंटे पहले विजयरुपानी एहमदाबाद के सरदार धाम के भवन के उद्घाटन कारकर में शामिल हुए वर्चुले कारकरम से जुड़ कर पिया मोदी ने इस भवन का उद्घाटन किया जब ये कारकरम चल रहा था तब किसी को ये अंदाजा भी नहीं था कि कुछ देर बाद ही विजयरुपानी को अपनी गद्धी गवानी पड़ेगी तो क्या विजयरुपानी के विदाई की पढ़क था पहले ही लिख दी गई थी आपको वो वज़य बताते हैं जिसके चलते विजयरुपानी गुजरात में अपना कारिकाल पूरा नहीं कर पाए गत पांच वरसों में मुझे भी योगदान करने का जो अउसर मिला उसके लिए मैं माननिय प्रदान मंत्री जी के बहुत आबारी हूँ आबात रगट करता हूँ अब मुझे पालिटी का द्वारा जो भी जवाद जिम्मेवारी मिलेगी उसका में संपुन धायत्वा और नए उर्जा के साथ प्रदान मंत्री जी के नित्रुत्वा में माननिय राष्ट्रिय अध्जल्ची के मारगदसल में में अवस्य काम करता रहूँ आ अचानक गुझरात के मुख्यमंत्री पत के स्तीफे के बाद विजयरूपारी ने सीम पत की जिमदारी के लिए पीम मोदी का भार जताया और नई भूमिका के लिए अपने आपको तैयार बताया और खुद को साधारन कारिकरता बताकर गुझरात में उठी सियासी हलचल को कम करने की कोशिश की मेरा अप्तियाग पत्र से गुझरात भारतिय जन्ता पाइटी के नए नित्रुत्व को अवस्य उसर मिलेगा तता हम सब एक जूट होकर माननिय प्रदान मंत्री जी के नित्रुत्व में गुझरात की इस विकास यात्रा को नई उर्जा नए उस्सा नए नित्रुत्व के साथ आगे अवस्य लेकर जाएंगे अपने स्टीफे के बाद विजयर उपानी की प्रेस कॉनफरेंस से जो बात साफ नहीं हो पाई वो ये कि आखिरकार एक गुझरात के सीम का स्टीफा हुआ तो क्यूँ वो क्या वज़त थी कि चुनाव से ठीक एक साल पहले गुझरात के सीम को अपनी गद्धी छोड़नी पड़ी इस तीफे की वज़ों पर चर्चा से पहले इन दो तस्वीरों को देखिए पहली तस्वीर एहंदाबाद में सरदार पटेल धाम के उद्धाटन की है इसमें खुद पियम मोदी वर्चुल माध्यम से शामिल हुए सीम विज़े रूपानी भी इस कारिक्रम में मौझूद थे और दूसरी तस्वीर करीब चार घंटे बाद की है जहां विज़े रूपानी पट से स्तीफा देने के बाद राजेपाल के पास पहुँचें यह हमारी पाल्टी की विश्ष्था है कि जो दाईत्व पाल्टी द्वारा दिया जाता है पूरे मनोयोग से पाल्टी कार्यकरता का कार्यकरता उसका निर्वन करते है और मुख्य मंत्री के रूप में मुझे जो दाईत्व का निर्वन करने के बाद अब मैंने मुख्य मंत्री से त्याक पत्रो देकर पाल्टी के संगठन में नई उर्जा के साथ काम करने की इच्छा भी जताई है अब मुझे पाल्टी का द्वारा जो भी जवाब जिम्मेवारी मिलेगी उसका में संपून दाईत्व और नए उर्जा के साथ प्रदान मंत्री जी के नित्रुत्व में मानन ये राष्ट्रिय अध्यत्षी के मारत दर्शन में में अवस्य काम करता रहूँगा अब आप उन वजहों को जानिये जो गुझरात के मुख्यमंत्री के अचानक स्थीफे का कारण बनी दरसल बीते कुछ दिनों से गुझरात सरकार में नित्रतु परिवर्तन की अटकलें लगाई जा रही थी चर्चा इस बात की भी है कि कुछ मंत्रियों विजह रूपानी के कामकाच को लेकर नाराजगी जताई थी इसके साथ कोरोना की दूसरी लहर के दोरान गुझरात में स्वास्तिय व्यवस्थाओं पर भी सवाल उठे थे यहां तक की गुझरात हाइकोट ने भी कोरोना वाइरस से निपटने में कमी खोलेकर गुझरात सरकार को फटकार लगाई थी बताया जा रहा है कि महामारी के दोरान लोगों को हुई दिक्कतों के चलते विजह रूपानी को लेकर नाराजगी बढ़ गई थी और बीजेपी के कई नेता इस नाराजगी के साथ अगले चुनाव में विजह रूपानी को चेहरा बनाने के पक्ष में नहीं थे हलाकि गुझरात से आने वाले केंद्रिय मंत्री पुरशोत्तम रूपाला नाराजगी के बजाए इस नेत्रितु परिवर्तन का प्रयोग बता रहे हैं ताकि विधान सवाचुनाव में पार्टी बेहतर कर सके और जैसे विजह भाई को एक नए नेत्रुत्व के रूपे पार्टी ने पतंद करके प्रयोग किये थे आईसे ही पार्टी और नए नेत्रुतों के बारे में सोचती होंगी और सोचा होगा जिस तरह साल 2016 में चुनाव के साल भर पहले अचानक विजह रूपाणी को मुख्यमंत्री पत की गद्दी मिली थी ठीक वैसे ही उन्हें अब गद्दी छोड़नी भी पड़ी है 2017 में विजह रूपाणी दोबारा सीयम बने थे तब भी कई और नामों पर चर्चा थी एहमदाबाद से गोपी घांगर और दिली से मांशु मिश्रा के साथ अशोक सिंगल आज तक क्या विजह रूपाणी को पद से हटाना एंटी इंकम्बंसी कम करने की कोशिश है या ये गुजरात की वही सियासी परंपरा है जिसके तहट अब तक नरेंद्र मूदी को छोड़ कर बीजेपी का कोई भी सियम पांच साल का कारेकाल पूरा नहीं कर पाया है यूँभी बीजेपी ने बीते 6 महिनों में अलग-अलग सूबे में 5 मुख्य मंत्री बदले हैं यानि नेतरत्व में बदलाव के जरिये बीजेपी अपने विजए अभियान को आगे ले जाने की तयारी में जुटी है और सकतिम पूर के जाने के ज